हलो दोस्त, एलबी के बाद आर्पी एफ, रेलवे पोर्ट एक्जन पोर्ट सब इंस्पेक्टर के लिए अप्लिकेशन एस्टेटस आ गया है, आप भी अपना चेक सकते हैं, रिजेक्ट हो गया, एसेट हो गया, और आपके पास एसमेस भी आया होगा, और सायद एसमेस नहीं आया होगा, तो एमेल आया होगा, तो रेलवे रिकूर्मेंट की प्रोसेस जो धीमिगती है, उसका दूसरा कदम, यानि दूसरा अप्डेट, अप्लिकेशन अप्डेट है, फॉर्म भरने के बाद, वो दूसरे कदम पे चला है, इसका बाद आती है, नोटिस, सीबी टी की, तीसरे कदम पे, चौते कदम पे अगला रिजल्ट आता है, या अप्लिकेशन अस्टेटस है, सब बगेरा बगेरा आते रहता है, फिर आपकी अब्जेक्शन मनेजमेंट के बात होगी, फिर उसके बाद आपका रिभाईज अंसर की, फिर रिजल्ट, फिर सीबी टी टू की बारी आती है, लेकिन अभी यहाँ पे, आर्पी एफ के लिए अप्लिकेशन अस्टेटस आ गया है, इस से साब से देखेंगे, तो आपका टेक्निशन के एक्जाम, दोजार चौविस में तो होता हुआ, दीकी नहीं रहा है, ज्यादा से ज्यादा एल्पी और आर्पी एफ एसा ही और कॉंस्टेबल का तक ही लग रहा है, सीमित है, तो कुछ लोग कर रहते हैं, आर्पी एफ की बेकेंसी बढ़ेगी, इतक्या साइद अब लग रहा है, मुश्किल है इसके बाद सब इंस्पेक्टर और कॉंस्टेबल दोनों के लिए, क्योंकि यह अब इसके लिए भी यहां पर लिंक नहीं है, लिंक आप वहीं से चले जाएंगे, rrb.gov.in वहीं से आपको मिल जाएगा, यहां पर अभी केवल अप्लिकेशन के लिए जो दिया है, नोटिस है, उसको देख लिजेगा, और लिंक उसी में नीचे पर वाइड होगा, बता दिया गया होगा, यहां से जाके आप चेक कर सकते हैं, कब से चेक कर सकते हैं, rrb.gov.in वहीं से आपको मिल जाएगा, यहां से आपको कुछ ना कुछ मोडिफिकेशन के जरूरत पड़ेगा, वह कर लिजेगा, रिजेक्टेड है, अगर रिजेक्ट हो गया, तो साहर आपको दुबारा मौका नहीं मिले, वह बहुत कम कंडिडेट का होता है, एक 8% रियर का बहुत, बहुत सारा कोई लोग फर्म भरा पेमिन्ट नहीं दिया, इस टाइप टाइप के बहुत कम इस सूरत हैं, उनका होता है, वेबसाइट का लिंक के लिए आप देखे लिए है, www.rrb.gov.in पर आप चाहेंगे, यहां पर कर लेंगे, इसके लिए जो आपका अप्लि देख बगेरा होगा, तो उसको rrb की फर्म करना है, अगर आपका कोई इसू है, तो help line number, help desk, email के लिए, और timing रहेगा, 10 बज़े से 5 बज़े तक, यह आपको detail है, अब technician की बास करते हैं, technician का देखिए, अभी process चलना है, technician की आपने देखा होगा, अभी curriculum आया, curriculum में आपका detail अभी 2 से 15 तक तो आपका October में, October 2014 में अभी चलेगा, rrb apply का, फिर 15 के बाद 21 से 25 तक आपका application, correction का date आएगा, यानि October खतम हो गया, पूरी तरह से, उसके बाद आपकी application अस्टार्ट आएगी, तो आपका November तक पुछाएगा, फिर CBT होगा, नवंबर तक होगा, CBT की notice आएगी, तो हो सकता है, December पहुंच जाए, या December में आपका exam, या December के बाद जनवरी 2 से, उससाब से पहली बार लग रहा है, technician 2025 में जाएगा, नहीं तो December कम से कम, December 2024 में आपका technician का जाएगा, उसके पाद graduate, undergraduate, NTPC के दूनों exam है, ये भी exam करीब करी इसमें ही होगा, तो अब सवाल इसमें हमें ये दिकत नहीं है, कि 2025 तक इन्होंने 9 महिना तो ऐसे ही निकाल दिया, भरती का exam करेंडर बोल के, कोई CBT अभी railway का एक भी exam नहीं हुआ है, तो आगे आने वाले दिनों में इतनी तेजी हो पाएगी, कि सारे exam line by line, एक के बाद ए जाएगा, तो बहुत टाइम लगेगा, फिर अगली वेकेंसी और इक साथ टकरा जाएंगी, क्या ये भी होता है, जैसे और JSC बगेरा होता है, तो हमें लगता है कि सबसे बड़ी चीज है कि 2025 में बहुत जल्दी तो वेकेंसी आता हुआ, नहीं दिख रहा है, कुल मिला के जो आपने exam calendar के demand किया था, railway ने exam calendar दे दिया, वेकेंसी को 1 बटा 5 कर दिया, और आपका CBT भी नहीं हुआ, और आपकी exam के साथ पर exam paper भी नहीं हुआ, तो नुक्सान किसका है मैं नहीं बोल सकता, लेकिन आपको समझना है कि नुक्सान RRB का है, या candidate का है, या coaching चलाने वाले जिन्होंने आपका demand किया था कि exam calendar रिल्वे में आजाए, उनका है, समझ लीजिएगा आपने आप, thank you, धन्यवाद